Hello friends, welcome to VARSHA's kitchen. आज मैं लेके आई हूँ बेसन के चीले की रेसिपी। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक कप बेसन एक बाउल में डाल लेंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक लम्स फ्री बैटर बना के तैयार कर लेंगे। तो आप भी इसी तरह से अच्छे से विस्क से मिक्स करते हुए इसका बैटर इस तरह का बना के तैयार कर लें। और इस तरह से बैटर बनाकर एक मिनट तक इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। तो बैटर हमारा तैयार है, थोड़ा भी गाढ़ा ही रखा है। अब इसमें एक प्याज डालेंगे तो बारीक काट के लिए है, एक हरी मिर्च डाल लेते हैं और आधा शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, तीन चम्मच धनिया पत्ती डालेंगे और अब एक टमाटर डालेंगे तो बारीक काट के लिया है। अब एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर कलर के लिए, एक चौथाई चम्मच अजवाइन डाइजेशन के लिए, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच नमक डालेंगे, थोड़ी सी हींग डाल लेते हैं और हींग डालकर सभी सब्जियों को बेसन के बैटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से सारी चीज़ें मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है। बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल डालकर इस तरह का बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बैटर हमारा तैयार है। पाँच मिनट रेस्ट पे छोड़ देंगे और पाँच मिनट बाद एक तवे पर एक चम्मच हम तेल फैला देते हैं पूरे पे अच्छे से। और अब जो बैटर बना के रखा है एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और दो चम्मच भर के इस पर तवे पे डाल देते हैं। चम्मच की सहायता से इस तरह से चीले को फैला लेंगे। तो छोटे बड़े साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग इसको बना सकते हैं। तो मैंने मीडियम साइज़ का बनाया है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें। तो इस तरह से cheela फैला दिया है। दो मिनट इसे ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। अब दो मिनट बाद देखिए cheela हमारा लग रहा है कि एक साइड से सिक गया है। थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं और तेल लगाकर चीले को हम पलटेंगे। तो एक लकड़ी की कलची से इसको हम पलट लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है। और दूसरी तरफ से भी दो minute low to medium flame पर सेक लेंगे। तो इस तरह से cheela हमारा बन के तैयार है। अब चीले को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह से मैंने दूसरा cheela भी बना के तैयार कर लिया है। Thank you for watching.